नमस्कार दोस्तों, आज मैं जानकारी देने वाला हूँ कि हमारे जो लेपटाप या pc में जो विंडो होती है विंडो सेवन और उसका लाइसेंस वर्जन यदि हम यूज़ कर रहे हैं और यदि हमको उसका प्रोडक्ट की फाइंड आउट करना है तो कैसे करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमको जाना है स्टार्ट मेनू में क्लिक करेंगे। उसके बाद जो सर्च ऑप्शन है, सर्च ऑप्शन में आपको लिखना है R E G E D I T. तो आपको देखेंगे ऊपर में ये रेजिडिट डॉट ई एक्स सी करके ऑप्शन आता है, इसको क्लिक करना है। उसके बाद की लोकल मशीन, की लोकल मशीन पे क्लिक करना है और उसके बाद जाना है आपको सॉफ्टवेयर ऑप्शन में। सॉफ्टवेयर ऑप्शन में जाने के बाद इसमें माइक्रोसॉफ्ट करके ऑप्शन फोल्डर है, इसमें राइट क्लिक करके फाइंड ऑप्शन में जाना है। उसके बाद इसमें लिखना है प्रोडक्ट की और फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये सर्च करेगा रजिस्ट्री को और यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये आपका प्रोडक्ट की सर्च मतलब फाइंड शो हो रहा है। तो इस तरह से हम अपनी विंडो की प्रोडक्ट की को फाइंड आउट कर सकते हैं।